नमस्कार दोस्तों, JB STUDY POINT के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मैं डॉक्टर देव कुमार, पीएचडी इतिहास एक बार, जेआरएफ चार बार, नेट पास। दोस्तों, UGC NET HISTORY का रिजल्ट जारी हो चुका है, अब बारी है फाइनल कट ऑफ की। देखो, सभी बच्चे बार बार कट कट ऑफ के बारे में कमेंट कर रहे हैं कि सर कितने पे कट ऑफ गई है फाइनल। तो भाई आज की जो वीडियो है वो फाइनल कट ऑफ के बारे में है और कितने सवाल पर कट ऑफ गई है ये भी बताऊंगा, कितने नंबर पर कट ऑफ गई है ये भी बताऊंगा, कितने परसेंट पर गई है ये भी आपको बताने वाला हूँ। क्योंकि भाई देखो, कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको नहीं पता होता है, तो उनका भी डाउट क्लियर होगा आज की इस वीडियो में, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों, आपसे गुजारिश है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बहुत काम का चैनल है आपका, ठीक है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। देखो दोस्तों, मैं केवल ऑथेंटिक खबर लाता हूं, क्योंकि देखो मैं चाहता हूं कि आपके पास भी समय कम है और मेरे पास भी समय कम है, तो किसी का भी समय मैं बर्बाद ना करूं, ठीक है। अगर किसी को ज्वाइन करना है दोस्तों, 20 अप्रैल तक ऑफर चल रहा है, ठीक है, तो COURSE JOIN कर सकते हैं। 50% का डिस्काउंट है। ये हमारे चार पुस्तक हैं, एक हज़ार रुपये में इनकी चार आपको आपके घर पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो आइए अब बात करते हैं UGC NET HISTORY में जर्नल की। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं कि भाई जर्नल कैंडिडेट का जो जेआरएफ हुआ है वो कितने पर हुआ है। अगर हम सवाल की बात करें तो भाई सवाल हुआ है 89 पर, ठीक है, 89 सवाल पर जेआरएफ हुआ है, ठीक है। अगर हम नंबर की बात करें ठीक है, तो नंबर होते हैं 178, ठीक है। अगर हम इन्हीं को परसेंट में डिवाइड करें तो 59 पर जिसके भी जनरल में नंबर बन रहे हैं, परसेंट बन रहे हैं, तो उनका जेआरएफ हो गया है, ठीक है। अब बात करें नेट की, तो 78 क्वेश्चन पर नेट हुआ है, हमारे एक स्टूडेंट का भी हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन की बात करें तो 78 क्वेश्चन, ठीक है। अगर नंबरों की बात करें तो 156 नंबर, अगर परसेंट की बात करें तो बावन परसेंट नंबर पर नेट हुआ है, ठीक है। कोई डाउट नहीं है, बिल्कुल श्योरिटी बता रहा हूं मैं आपको, इतने पर नेट हो चुका है, जेआरएफ इतने पर हो चुका है। अब बात करते हैं ओबीसी कैंडिडेट की।
तो ओबीसी कैंडिडेट में अगर हम सवालों की बात करें तो 85 पर, तो 85 क्वेश्चन पर जेआरएफ हुआ है। अगर हम नंबर की बात करें तो 170 नंबर पर जेआरएफ हुआ है। अगर हम परसेंट की बात करें तो सत्तावन परसेंट पर जेआरएफ हुआ है। ठीक है, अगर हम ओबीसी की नेट की बात करें तो 75 सवालों पर नेट हुआ है। ठीक है, और अगर हम नंबर की बात करें तो 150 नंबर पर नेट हुआ है। अगर परसेंटेज की बात करें तो ओबीसी कैंडिडेट का 50% पर नेट हुआ है। ठीक है, आइए अब बात करते हैं ईडब्ल्यूएस। तो ईडब्ल्यूएस में जेआरएफ की कट ऑफ देखें तो सवालों की बात करें तो 84 सवालों पर जेआरएफ हुआ है। अगर नंबर की बात करें तो 168 नंबर पर जेआरएफ हुआ है। अगर परसेंट की बात करें तो 56 पर जेआरएफ हुआ है। ठीक है, अगर हम ईडब्ल्यूएस में नेट की बात करें तो 74 क्वेश्चन पर नेट हुआ है। ठीक है, अगर हम नंबरों की बात करें तो 148 पर नेट हुआ है। अगर हम परसेंट की बात करें तो 49 पर जो है परसेंट पर नेट हुआ है ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट का। ठीक है, अगर बात करें हम एससी की तो एससी में जेआरएफ की बात करें तो देखो सवालों में देखें तो 83 पर जेआरएफ हुआ है। अगर नंबर की बात करें तो 166 यानी कि एक सौ छियासठ नंबर पर जेआरएफ हुआ है। अगर हम परसेंट की बात करें तो 55 पर जेआरएफ हुआ है, पिछली बार से डेढ़ परसेंट कम गई है। अगर हम नेट की बात करें तो 73 पर क्वेश्चन पर नेट हुआ है। अगर हम क्वेश्चन की बात करें, नंबर की बात करें तो 146 पर नेट हुआ है। अगर हम परसेंट की बात करें तो 47 पर नेट हुआ है। अगर हम बात करें एसटी कैंडिडेट की जेआरएफ की तो सवाल इक्यासी पर जेआरएफ हुआ है, नंबर 162 पर जेआरएफ हुआ है और परसेंट की बात करें तो 53 पर जेआरएफ हुआ है। अगर हम नेट की बात करें तो 70 सवालों पर नेट हुआ है, 140 नंबर पर नेट हुआ है और 46% पर नेट हुआ है। ठीक है, अगर हम बात करें पीडब्ल्यूडी, ठीक है, डीएफएफ और अदर जो भी हैं, मतलब कि जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी और एसटी के अलावा जितने भी दोस्तों कैंडिडेट हैं उनके अगर हम जेआरएफ की बात करें तो 79 सवालों पर उनका जेआरएफ हुआ है। अगर परसेंट की बात करें तो 52.66 पर उनका जेआरएफ हुआ है, ठीक है। अगर नेट की बात करें तो 68 सवालों पर नेट हुआ है। अगर नंबर की बात करें तो 136 नंबर पर नेट हुआ है। अगर हम दोस्तों परसेंट की बात करें तो 44 पर नेट हुआ है। और देखो जो भी पास हो गए हैं मैं अपनी तरफ से उनको दोस्तों ढेरों बधाइयाँ देता हूँ, ठीक है, शुभकामना देता हूँ कि अब वो आगे नई ऊर्जा और उम्मीद के साथ में पीएचडी करें या असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी में लग जाएं। तो भाई जो भी रह गए हैं उनको मैं भी दोस्तों कहना चाहता हूं कि चिंता ना करें, जून का एग्ज़ाम बहुत जल्दी आ रहा है, वो जून में पास हो जाएंगे, बिल्कुल चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों। कहा भी गया है, हरिवंश राय बच्चन की कविता है कि कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो भाई दोस्तों डरना मना है, ठीक है, लगे रहो यार। मैं भी कई बार फेल हुआ था, उसके बाद मैं लगातार जब चार बार नेट एक बार जेआरएफ हुआ तो भाई जिंदगी ही बदल गई यार। तो भाई लगे रहो, ठीक है, धन्यवाद दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो कट ऑफ की तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि दोस्तों मैं केवल ऑथेंटिक खबर लाता हूँ, टाइम बर्बाद बिल्कुल नहीं करता हूँ, ठीक है, धन्यवाद। और देखो कोर्स अगर किसी को ज्वाइन करना है तो मेरा नंबर है eight two one eight three four five one six seven, ठीक है। बिल्कुल आप मान लो नाम मात्र की फीस में आपको कोर्स कराऊंगा, दोनों कोर्स दोनों पेपर होगा। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।